Hello everyone, welcome to my channel. मैं Vikas Singh Patel. दोस्तों, ये आप वीडियो में देख रहे हैं कई प्रकार के NPK FERTILIZER रखे हुए हैं और इन सब की जानकारी मैं आपको एक एक वीडियो में सारे एक्सप्लेन करूंगा कि कब कौन सा हमें डालना चाहिए, कितनी मात्रा में डालना चाहिए और किस स्टेज पर कौन सा फर्टिलाइज़र डालेंगे, कौन सा NPK हम डालेंगे जिससे हमारी फसल को बहुत ज़्यादा लाभ होगा और उससे क्या फ़ायदा होगा। आप पीछे देख भी सकते हैं, सागरिका भी है, सीवीड एक्सट्रैक्ट, ये एक माइक्रो न्यूट्रिएंट भी है अपने आप में, और iffco का नया प्रोडक्ट नैनो यूरिया भी है, इसके बारे में भी हम डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में। और त्रिगुण करके एक iffco का प्रोडक्ट आता है, ये तीन चीज़ों से प्रोटेक्शन करता है। जो फ़िलहाल मैं आज आपको वीडियो बनाने जा रहा हूँ वो धान के लिए, सोयाबीन के लिए, उड़द के लिए और किसी भी फसल के लिए जो स्टार्टिंग स्प्रे होता है उस चीज़ के बारे में मैं आपको जानकारी देना चाहता हूँ। आप जो राइट हैंड साइड पर देख रहे हैं, ये जो कॉम्बिनेशन है ये फसल की सात से पंद्रह दिन और तीस दिन तक की स्टेज तक डलता है। और जो आप लेफ़्ट साइड देख रहे हैं कलरफुल कॉम्बिनेशन में, ये सारे तीस दिन के बाद डलना चालू होंगे। जब हमारा फूल आ जाता है या फूल आने की तैयारी होने लगती है तब इन फर्टिलाइज़र को इस्तेमाल किया जाता है। मैं एक बार जूम करके दिखाता हूँ। ये हमारे पास महिंद्रा का पाँच पचपन सत्रह plus T E trace element Mahindra का सॉल्फर्ट नाम से आता है। दूसरा हम रखे हैं जी बारह इकसठ ज़ीरो, ये भी सात लगभग सात से तीस दिन की स्टेज पर ही डलता है। बावन चौंतीस, तेरह ज़ीरो पैंतालीस और जीरो जीरो पचास पोटेशियम नाइट्रेट। दोस्तों, आज हम जो बात करेंगे वो हम बात करेंगे कि सबसे पहले जो फसल पर पहली स्प्रे हम करते हैं तो वो किस NPK का करना चाहिए। इसमें एक मिसिंग है उन्नीस उन्नीस उन्नीस, उसकी जगह हमने लिया है अठारह अठारह अठारह। इसमें छः परसेंट सल्फ़र भी है जो iffco का आता है और ये बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट है। इसकी एक किलो और पाँच किलो की पैकिंग में आता है और ऐसे ही सारे फर्टिलाइज़र एक किलो और पाँच किलो की पैकिंग में आते हैं। तो दोस्तों, आज हम बात करते हैं सबसे पहले सत्रह चवालीस जीरो और अठारह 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 छः की। दोस्तों, जो सत्रह चवालीस जीरो है इसको हम बोलते हैं यूरिया फॉस्फेट। इसमें सेवनटीन परसेंट नाइट्रोजन और फोर्टी फोर परसेंट फास्फोरस रहता है, जिसकी वजह से जो पौधा रहता है हमारा उसकी ग्रोथ बहुत ही अच्छी होती है, उसकी जड़ों का विकास बहुत तेज़ी से होता है और उस सत्रह परसेंट नाइट्रोजन की वजह से उसकी बढ़वार अच्छे से होती है। तो रूट डेवलपमेंट और बढ़वार के लिए यूरिया फॉस्फेट का इस्तेमाल किया जाता है। इसका डोज जो मैं अगर बात करूं तो एक एकड़ में एक किलो स्प्रे में जाता है।
आप डायरेक्ट स्प्रे करेंगे अगर तो सौ लीटर पानी या डेढ़ सौ लीटर जितना भी आप एक एकड़ में फेंकते हैं उसमें एक किलो सत्रह चवालीस जीरो आप घोल लीजिए और इसको स्प्रे कर दीजिए। बहुत ही अच्छे रिज़ल्ट हैं। किसी भी फसल पर आप इसको स्प्रे कर सकते हैं। मूलतः जो फसल कूचरा बनाती है, टिलरिंग जिसमें चाहिए रहती है, जैसे गेहूं हो गया और धान हो गई, इन फसलों में ये बहुत ही कारगर है। दूसरा हमारे पास आता है अठारह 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 छः। इसमें अठारह परसेंट नाइट्रोजन, अठारह परसेंट फास्फोरस, अठारह परसेंट पोटास प्लस छः परसेंट सल्फ़र रहता है। ये फसल की अगर शुरुआती अवस्था में हम डालते हैं तो फसल में जो स्टेबिलिटी नहीं आ पाती, खासकर खरीफ सीजन में। मान लीजिए हमने बोनी की और फसल उगाई और पानी नहीं मिल पा रहा है, ज़्यादा सूखा पड़ रहा है, तो वो सल्फ़र हमें मदद करती है सूखे से, और ज़्यादा पानी अगर गिर रहा है तो ज़्यादा पानी से भी हमारा बचाव करती है फसल में, फसल को ख़राब होने से बचाती है। तो इसका इसलिए मैंने अभी स्प्रे कराया है। मैंने कुछ दिन पहले वीडियो भी अपलोड किया था धान का और उड़द का भी, जिसमें हमने अठारह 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 छः का स्प्रे किया था। और मैं फ़ोटो शेयर करूँगा अपने ग्रुप ग्रुप पर, मतलब यूट्यूब चैनल पर, उसको आप ज़रूर देखिएगा। तो अठारह अठारह छः भी और सत्रह चवालीस, और तीसरा हमारे पास आता है बारह इकसठ ज़ीरो। यह इसमें मोनो अमोनियम फॉस्फेट बोलते हैं। इसमें बारह परसेंट नाइट्रोजन, इकसठ परसेंट फास्फोरस रहता है। यह जो फर्टिलाइज़र है NPK, यह सबसे ज़्यादा उड़द की फसल, दलहनी फसलों पर इसका स्प्रे कीजिए तो इसका बहुत ही बेस्ट रिज़ल्ट मिलता है। इसमें जड़ अच्छी हो जाती है, जिसके कारण जो उगरा रोग हम बोलते हैं, जड़ गलन नहीं होती, जड़ स्ट्रांग होती है फास्फोरस के कारण, तो अच्छा पेड़ जमाव लेता है और ब्रांचिंग अच्छे से होती है। इसका यह मुख्य काम है, ये ब्रांचिंग करने के लिए और जड़ का विकास करने के लिए बहुत ही कारगर NPK है। तो दोस्तों अठारह अठारह छः का जो मैं डोजेस अभी डालता हूँ तो एक किलो प्रति एकड़ डालता हूँ और कई जगह मैंने डेढ़ किलो प्रति एकड़ भी डाला है। मगर डेढ़ किलो अगर आप डाल रहे हैं तो कम से कम बीस दिन की फसल हो जाए, उसके बाद आप डेढ़ किलो का इस्तेमाल कीजिए, नहीं तो कई बार शिकायत आ जाती है। कुछ लोग कम पानी इस्तेमाल करते हैं स्प्रे में तो वो जल जाती है फसल, जिसके कारण उनको लगता है कि दवाई गड़बड़ है या फर्टिलाइज़र गड़बड़ है। तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। और एक iffco ने एक नया प्रोडक्ट निकाला है नैनो यूरिया, इसके बारे में हम अगले वीडियो में बात करेंगे कि इसका इस्तेमाल कब करना है, कितनी स्टेज पे करना है ये, या फिर हम डायरेक्ट यूरिया घोल के स्प्रे कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। ये सारी जानकारी के लिए आप मुझे ज़रूर कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि किस फर्टिलाइज़र के बारे में आप डीपली जानना चाहते हैं, तो मैं उसका शेयर करूँगा।
तीसरा हमारे पास रह गया था बारह इकसठ जीरो, जिसका मैंने डोसेज नहीं बताया। यह 800 ग्राम से लेकर एक किलो तक आप स्प्रे कर सकते हैं। अगर फसल सात दिन की है, सात से दस दिन या पंद्रह दिन तक की है, आप 800 ग्राम इस्तेमाल कीजिए। अगर आप पंद्रह दिन से तीस दिन के बीच की है तो आप इसमें एक किलो का इस्तेमाल कीजिए, क्योंकि इसमें फास्फोरस की मात्रा ज़्यादा रहती है तो पत्ते जलने का डर बना रहता है। इसका आप स्प्रे ज़रूर कीजिए और रिज़ल्ट ज़रूर शेयर कीजिएगा। ये मेरा अनुभव है, ये मैं आपको शेयर कर रहा हूँ कि मुझे सबसे ज़्यादा अगर धान और गेहूं की बात की जाए तो सत्रह चवालीस जीरो जो यूरिया फॉस्फेट आता है, इसका इस्तेमाल करें। डायरेक्ट आप खेत में इसको हाथों से फिकवा दें यूरिया डीएपी की जगह, वो उससे ज़्यादा ही काम करेगा। और तुरंत पानी लगा दें या पानी लगने के बाद ये जल्दी घुल जाता है। बारह इकसठ ज़ीरो आप चनों में इस्तेमाल कर सकते हैं। बाकी किसी भी दलहनी फसलों में अगर आप इसका इस्तेमाल करेंगे तो रूट डेवलपमेंट बहुत ही स्ट्रांग होता है। अठारह अठारह छः आप किसी भी फसल पर किसी भी स्टेज पर इस, इसका स्प्रे कर सकते हैं। ये हर स्टेज पर कारगर रहता है। अगर आप मान लीजिए कि जितने भी फर्टिलाइज़र दिख रहे हैं इनका आप स्प्रे नहीं कर पा रहे हैं, मेरा मानना यह है कि कम से कम फसल में तीन स्प्रे फर्टिलाइज़र के, NPK Fertilizer के होना बहुत आवश्यक है, जिसमें सात से पंद्रह दिन पर एक स्प्रे, पंद्रह से तीस दिन पर एक स्प्रे, तीस से पैंतालीस और साठ दिन में दो, तीस से साठ दिन के भीतर दो स्प्रे। तो इस प्रकार से लगभग तीन स्प्रे हो जाते हैं, तीन और चार स्प्रे हो जाते हैं। अगर आप सिर्फ अठारह अठारह छः का स्प्रे करते हैं तो आप तीन स्प्रे कीजिए, पंद्रहवें दिन, पैंतीसवें दिन और साठवें दिन। इससे आपकी फसल बहुत ही अच्छी स्ट्रॉन्ग रहेगी हमेशा। अगर आपको ज़्यादा NPK के समझने में नहीं फंसना है तो अठारह अठारह छः आपके लिए पूर्ण पोषण है आपकी फसल के लिए, जो बहुत ही मदद करेगा और आपकी फसल को हमेशा अच्छा रखेगा। अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा नैनो यूरिया के बारे में, जो iffco का नैनो यूरिया है, इसका इस्तेमाल कब करें, कैसे करें, कितनी मात्रा में करें, और जीरो जीरो पचास, जीरो बावन चौंतीस, तेरह जीरो पैंतालीस, पाँच पचपन सत्रह सागरिका के बारे में इनका क्या क्या यूसेज है और ये कैसे इस्तेमाल करने चाहिए, बेस्ट रिज़ल्ट कब मिलेगा आपको, कंपनी क्या रिकमेंड करती है और हमें क्या इस्तेमाल करना चाहिए, उस चीज़ के बारे में हम बात करेंगे। तो thank you very much for watching this video. अगर आपको कुछ और नॉलेज या कुछ और क्वेश्चन हो तो प्लीज़ इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, मैं डेफिनेटली उसका प्रत्युत्तर देने के लिए कमेंट करूंगा या फिर उसके लिए एक डेडिकेटेड वीडियो अपलोड करूंगा। So thank you very much for watching once again. Have a nice day.